Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर। जैसा कि आप जान रहे हैं कि सीटेट जुलाई 2023 के ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं और एग्ज़ाम सेंटर को लेकर काफ़ी ज़्यादा समस्या आ रही है छात्रों को। तो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि एग्ज़ाम सेंटर यदि आपके यहाँ फुल हो गया है तो आपको क्या करना है, कहाँ कहाँ भी सीट्स और बची हैं और क्या आपको इंतज़ार करना चाहिए, क्या सीटों की संख्या बढ़ेगी। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना, बात करेंगे सीटेट की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। क्लास वन टू फाइव यानी पेपर वन के लिए ये स्टडी गाइड बुक है, जहां पर सभी विषय सीटेट के कवर किए गए हैं। छः प्रीवियस सॉल्व पेपर भी मिलेंगे, तीन हज़ार से अधिक यहाँ पर चैप्टर वाइज महत्वपूर्ण प्रश्न हल सहित दिए गए हैं। बिल्कुल नवीनतम पैटर्न पर इसे तैयार किया गया है, एनसीईआरटी की पुस्तकों पर आधारित है। इस बार के ऑनलाइन एग्जाम में ये बुक आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। इसी के साथ साथ चक्षु प्रकाशन की सब्जेक्ट वाइज बुक भी अवेलेबल हो चुकी हैं। यदि आपको ये किताबें लेनी है ऑनलाइन तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और यदि आप इसे ऑफलाइन मार्केट से लेना चाहते हैं तो वहाँ पर भी ये इजीली अवेलेबल हो जाती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ आपको अपने फॉर्म को यहाँ तक यानी फ़ोटो साइन अपलोड तक कंप्लीट कर लेना है। यदि आपके यहाँ सेंटर नहीं है तो आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, contact detail, personal detail, apply for, जहाँ पर आप पेपर वन, पेपर टू और एलिजिबिलिटी कोर्स वगैरह सेलेक्ट करते हैं, क्वालिफिकेशन, फ़ोटो साइन अपलोड करके एग्ज़ाम सिटी तक कम से कम आप आ जाइए, ताकि जैसे ही सीटें कहीं अवेलेबल हों तो आप तुरंत फॉर्म भर लें। सीटों की संख्या के बढ़ने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, क्योंकि पिछली बार भी सीट्स बढ़ी थी और इस बार तो अभी दस दिन हुए हैं, सीटें लगभग लगभग फुल हो चुकी हैं। अभी बीस दिन का और समय बचा है और उत्तर प्रदेश में आपको कहीं भी सीट देखने को नहीं मिलेगा। इस समय सिर्फ दो जगह सीट्स खाली हैं। तो मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश में प्रेजेंट टाइम में आप देखेंगे गाज़ियाबाद में आपको सीट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन सीट थी, सत्ताईस हज़ार चार सौ पचहत्तर भर चुकी हैं, चौदह हज़ार सीटें यहाँ पर हैं। जल्दी से जल्दी फॉर्म भर लीजिए यदि आप गाज़ियाबाद लेना चाह रही हैं। इसके अलावा आपको मेरठ में सीटें देखने को मिलेंगी, यहाँ पर तेईस हज़ार के लगभग सीटें अभी भी खाली हैं। इसके अलावा यूपी में कहीं भी सीट आपको नहीं मिलेगा, चाहे वो गोरखपुर हो, लखनऊ हो, कानपुर हो, हर जगह सीटें जीरो हो चुकी हैं। आपको पता ही है कि पहले आओ पहले पाओ का कंसेप्ट सीबीएसई ने पिछली बार से शुरू किया था। हर शहर की कुछ लिमिटेड सीटें होती हैं, जो जितना जल्दी फॉर्म अपना भर लेगा उनको वो सीट मिल जाएगी, बाद में आपको वो शहर नहीं मिलेगा। जैसे कि यूपी में सिर्फ इस समय दो जगह सीटें खाली है, जैसा कि आपको मैंने बताया। अब जिन छात्रों को गोरखपुर सेंटर लेना होगा उन्हें सीट इस समय नहीं मिलेगा, क्योंकि सीटें यहाँ पर जीरो हैं और या तो आपको अब इंतज़ार करना पड़ेगा या फिर कहीं और सीट लेनी पड़ेगी।
बिहार की बात करें तो बिहार में कहीं भी सीटें खाली नहीं हैं, मैंने पूरा चेक कर लिया। बिहार में टोटल सात शहरों में सेंटर बनाए गए थे, कहीं पर भी सीट नहीं है, चाहे वो आरा हो, भागलपुर हो, दरभंगा हो, गया हो, मुजफ्फरपुर हो या पटना हो, हर जगह सीटें भर गई हैं। ऐसे ही मैंने झारखंड में भी चेक किया, कहीं भी सीट्स अवेलेबल नहीं हैं। छत्तीसगढ़ वगैरह में भी सीट खाली नहीं है। सीट दिल्ली में काफ़ी ज़्यादा खाली हैं फ़िलहाल के समय में। पिछली बार भी दिल्ली में सीटें लास्ट समय तक मिल जा रही थी। तो यदि आपके यहाँ से दिल्ली नज़दीक है या कम दूरी है तो आप दिल्ली में अपना सीट लॉक कर सकती हैं। दो लाख तेईस हज़ार यहाँ पर सीटें थी, अभी तक सिर्फ चौंतीस हज़ार ही यहाँ पर सीटें भरी हैं। एक लाख अट्ठासी हज़ार नौ सौ पंचानवे सीट यहाँ पर खाली हैं। तो दिल्ली में आराम से सीट मिल जा रही है। ज़्यादा भीड़ यूपी, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ वगैरह एरिया में है। साउथ एरिया में भी सीटें काफ़ी ज़्यादा अभी भी खाली हैं। मैंने चेक किया तेलंगाना वगैरह में, तो यहाँ पर कैपेसिटी भी बहुत ज़्यादा नहीं है कोई। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं हैदराबाद में, तो यहाँ पर इक्कीस हज़ार दो सौ बारह सीटें थी, अभी भी नौ हज़ार नौ सौ उनतालीस सीटें खाली हैं। और तमिलनाडु में मैंने चेक किया था तो यहाँ पर काफ़ी कम कैपेसिटी है, उसके बावजूद सीटें खाली हैं। जैसे कि चेन्नई ही हम देखें, चेन्नई काफ़ी बड़ा शहर है, सिर्फ यहाँ पर पैंतीस सौ दो कैपेसिटी है और देखिए सत्ताईस सौ अड़तालीस सीटें यहाँ पर खाली हैं। सिर्फ और सिर्फ साढ़े सात सौ के लगभग छात्रों ने यहाँ पर फॉर्म भरा है। तो ज़्यादा भीड़ है यूपी बिहार साइड में ही। तो ये तो रही दोस्तों कि कहाँ कहाँ सीटें हैं, कहाँ भर गई हैं। अब बात करते हैं कि सीटें बढ़ेंगी या नहीं बढ़ेंगी। तो सीटों के बढ़ने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। सीटों के बढ़ने का दोस्तों मतलब ये है कि जो एग्ज़ाम सीबीएसई ने सोचा एक महीने में कराने का, उसे वो डेढ़ महीने तक एक्सटेंड करेंगे या सवा महीने या डेढ़ महीने सोचकर शेड्यूल तैयार किया गया होगा, तो ये एग्ज़ाम जाएगा दो महीने तक, क्योंकि कंप्यूटर की संख्या तो लिमिटेड है, इंफ्रास्ट्रक्चर तो लिमिटेड है ऑनलाइन एग्ज़ाम कराने का, लेकिन ड्यूरेशन को बढ़ाया जा सकता है। तो इस तरीके से करके सीटों को बढ़ाया जाएगा। पिछली बार भी यही हुआ था, लेकिन आपको बिल्कुल एक्टिव रहना है, क्योंकि सीटों की संख्या जैसे ही बढ़ेगी एक से दो दिन नहीं लगेगा, फिर से सीटें सब भर जाएंगी और ये जो जीरो आपको दिख रहा है आपके शहर में, ये फिर से जीरो हो जाएगा। तो आपको बिल्कुल एक्टिव रहना है। इसी के साथ साथ ट्विटर पर अपनी मांग को उठाना है। पिछली बार छात्रों ने काफ़ी ज़्यादा ट्वीट किया था, जिसकी वजह से सीटों की संख्या को बढ़ाया गया था, लेकिन बहुत ही जल्द दोबारा से सीटें भर गई थी, उसके बाद फिर सीट नहीं बढ़ी थी। तो इस चीज़ का दोस्तों आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी आपको देनी है। सीटेट जुलाई 2023 का नोटिफिकेशन हमारे सामने है। 27 अप्रैल से फॉर्म भरे जा रहे हैं। लास्ट डेट है 26 मई। नोटिफिकेशन दिखाने का मेरा मतलब बस इतना ही है कि आप ये चीज़ समझ लीजिए। सातवें नंबर पर करेक्शन के बारे में जानकारी है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हमने फॉर्म तो भर दिया, कहीं दूर सेंटर लेकर हमने फॉर्म सबमिट कर दिया, जब सीटें बढ़ेंगी तो क्या हम फिर से अपने Exam Center को बदल सकते हैं? क्या क्या हम नज़दीक सेंटर दोबारा से ले पाएंगे, या फिर करेक्शन के समय क्या हम Exam Center में बदलाव कर सकते हैं? तो पहले बात करते हैं करेक्शन का। तो साफ साफ यहाँ पर लिखा गया कि करेक्शन होगा, आपके नेम में father name, mother name, date of birth वगैरह जो भी चीज़ें हैं इसमें करेक्शन होगा, लेकिन except city of examination, examination city में कोई भी दोस्तों करेक्शन नहीं हो सकता है।
तो एक बार जो आपने एग्ज़ाम सिटी सेलेक्ट कर लिया वो फाइनल है, उसमें चेंज आप नहीं कर पाएंगे। ये भी आप जान लीजिए कि करेक्शन कब होगा। तो 27 अप्रैल से लेकर 26 मई तक फॉर्म भरे जाएंगे। फ़ी पेमेंट आप 29 मई तक कर सकते हैं और जो ऑनलाइन करेक्शन की डेट है वो 29 मई से लेकर 2 जून के बीच में है। तो लास्ट डेट जो फॉर्म भरने का है वो 26 मई ही है। 29 मई से करेक्शन स्टार्ट होगा, तो फिर जब फॉर्म भरना ही बंद हो चुका है तो आप करेक्शन के समय कैसे सेंटर को चेंज कर सकते हैं, जब पहले ही सीटें हर जगह लिमिटेड हैं। तो करेक्शन के समय तो सेंटर चेंज नहीं होगा और नोटिफिकेशन में भी ये चीज़ साफ साफ कही गई है। और यदि करेक्शन से पहले, यानी कि मान लीजिए आपने सेंटर सेलेक्ट कर लिया दिल्ली, लेकिन आपको लेना था लखनऊ, अब मान लीजिए 2-3 दिन के बाद लखनऊ में सीटें बढ़ गई, तो क्या आप दिल्ली से सेंटर चेंज करके लखनऊ कर सकते हैं? तो ऐसा भी आप नहीं कर पाएंगे। जहां पर आप एक बार सेंटर सेलेक्ट करके फॉर्म फाइनल सबमिट कर देते हैं तो उसमें चेंज नहीं होगा। तो यदि आप वेट करना चाहते हैं तो आप कुछ दिनों का वेट कर सकते हैं। यदि आपके शहर में सीटें आ जाती हैं तो आप उसको सेलेक्ट करके जल्दी से फॉर्म भर लीजिएगा, लेकिन इसके लिए भी आपको बिल्कुल एक्टिव रहना होगा। और यदि सीटें नहीं बढ़ती हैं या फिर बढ़ती हैं, आप उस समय आप फॉर्म सबमिट नहीं कर पाते हैं, तो फिर आपको जहां सीटें मिल रही हैं वहां पर आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट यदि आप करेंगे फॉर्म भरने में तो लास्ट समय में फिर सर्वर में प्रॉब्लम आती है, फिर फॉर्म भरने में ही काफ़ी समस्या देखने को मिलेगी। और जो भी आसपास के आपके सेंटर्स हैं, आपके मान लीजिए स्टेट में या शहर में सीटें ख़त्म हो गई हैं, अगल बगल में कहीं मिल रही हैं तो वहाँ पर ले लीजिए, नहीं तो धीरे धीरे वहाँ पर भी ये फुल हो जाएगा। बाकी जैसे ही सीट्स बढ़ेगी दोस्तों मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप हमारे साथ बने रहें और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। मैं लगातार चेक कर रहा हूं और जहां जहां सीट्स अवेलेबल होंगी मैं आपको अपडेट करूंगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप कहां से वीडियो देख रहे हैं, आप कहां पर चाह रहे हैं सीट लेना, आप किस स्टेट के किस शहर में एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट करना चाहते हैं, आप कमेंट करके बताएं ताकि हमारी नज़र उन शहरों पर बनी रहे। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.